nios के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं। देखो, इस Video में हम देखेंगे कि दसवीं क्लास में आपको पास होने के लिए एक सब्जेक्ट में कितने मार्क्स लाने। ने दसवीं क्लास का मार्कशीट निकाल रखा है। अब देखो, जो दसवीं क्लास में आपको पास होने के लिए मार्क्स चाहिए वो थर्टी थ्री परसेंट चाहिए। और आपको मार्क्स कैसे कैलकुलेट करना है, तो जैसे आपने 12th का भी कैलकुलेट करे हो वैसे ही आपको दसवीं क्लास का भी मार्क्स कैलकुलेट करना है। मीन्स कि आपको दसवीं क्लास में पास होने के लिए थर्टी थ्री परसेंट चाहिए और वो थर्टी थ्री परसेंट कैसे आने चाहिए ये मैं आपको बताता हूँ। उसकी कैलकुलेशन होगी theory plus T M A plus practical equal to thirty three percent. इस चीज़ को मैं यहाँ पर आपको क्लियरफाई करता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि एक सब्जेक्ट है हमारे पास मैथमेटिक्स, और जिसमें हमें थ्योरी में तेईस नंबर मिला हुआ है और प्रैक्टिकल में हमें चौदह नंबर मिला हुआ है, टी एम ए में हमें सात नंबर मिला हुआ है और टोटल जो हमारा बनना है वो फोर्टी फोर बनना है और हम पास है। ठीक है, ठीक इसी तरीके से एक, एक और सब्जेक्ट दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक सब्जेक्ट है जिससे थ्योरी में हमें अठारह नंबर मिला हुआ है और प्रैक्टिकल में हमारा चौदह नंबर है, टी एम ए में हमें छः नंबर मिला हुआ है और टोटल जो हमारा बनना है वो थर्टी एट बनना है और हम पास है। तो यहाँ पर आपको चीज़ें काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी कि आपको दसवीं क्लास में पास होने के लिए थर्टी थ्री परसेंट चाहिए। कैलकुलेशन कैसे करनी है, theory plus T M A plus practical equal to thirty three percent. बारहवीं क्लास में पास होने के लिए आपको फोर्टी परसेंट चाहिए, ठीक है, और उसकी कैलकुलेशन कैसे करनी है, theory plus T M A plus practical equal to forty percent. ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है, कोई भी शंका है तो आप मुझे comment कर देना, मैं आपको वहाँ पे सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, रिप्लाई दे दूंगा। और ऐसे ही Video के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप नए हो तो। Video अगर थोड़ी बहुत अच्छी लगती है तो लाइक कर देना। मिलते हैं अगले Video में।